जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 9 नवंबर से 15 नवंबर तक के तुला राशिफल के बारे में। तुला राशि के लोगों के लिए ये सात दिन 9 नवंबर से 15 नवंबर तक का समय कैसा रहने वाला है और इन सात दिनों में कौन से वो योग बनेंगे, कौन से नक्षत्र होंगे जो बेहद खास आपके लिए रहने वाले हैं। दोस्तों, ये दीपावली का पर्व है और ये सात दिन इस दीपावली के पर्व में ही जाएंगे, यानी ये समय ऐसा है, ये सात दिन ऐसे हैं जब बहुत से नक्षत्र, बहुत से योग, बहुत से ऐसे समय, ऐसा ऐसा योग बनेगा कि आपके लिए बेहद लाभदायक ये समय साबित होगा। अब वो कौन से योग होंगे, क्या नक्षत्र होंगे जो तुला राशि के लोगों के लिए बड़े मायने रखते हैं, सब कुछ जानेंगे इस वीडियो में। तो आगे बढ़ने से पहले आपसे निवेदन है, अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ। दोस्तों, 9 नवंबर से और 15 नवंबर तक की हम बात कर रहे हैं और देखिए ये दीपावली का सप्ताह है और इस दीपावली पर्व की व्यक्ति पूरे वर्ष भर इंतज़ार करता है ये दीपावली, क्योंकि ये एक साथ पाँच दिनों का पर्व होता है। बड़ी ही खुशियों का ये दिन है। इन दिनों में अगर हम नक्षत्रों की बात करें, ग्रहों की बात करें, योगों की बात करें तो 9 नवंबर से चंद्रमा की स्थिति कर्क राशि से 15 नवंबर तक तुला राशि तक जाएगी और शुरुआत के दिन 9 नवंबर के दिन सोमवार और मघा नक्षत्र का संयोग बन रहा है, जो कि महिलाओं के लिए, महिलाओं से जुड़े सामान खरीदने के लिए बहुत ही खास माना जाता है। चंद्रमा इस दिन कर्क राशि में होंगे अपनी राशि में। इसके बाद 10 नवंबर का जो दिन है, इस दिन मंगलवार और साथ में पूर्व फाल्गुनी नक्षत्र इंद्र योग बन रहा है, जो कि इलेक्ट्रॉनिक सामानों की खरीदारी के लिए अच्छा है, प्रॉपर्टी में निवेश करने के लिए बहुत अच्छा है, प्रॉपर्टी से लाभ कमाने के लिए अच्छा है, जो प्रॉपर्टी से जुड़े काम करते हैं उनके लिए बहुत अच्छा है। 11 नवंबर उत्तर फाल्गुनी नक्षत्र है, वर्धमान योग है और सबसे बड़ा चंद्र मंगल की दृष्टि से महालक्ष्मी योग बन रहा है, जो कि हर तरह से लाभदायक है। खरीदारी करने के लिए मशीनरी, व्हीकल, औजार, इन चीज़ों की खरीदारी करने के लिए बहुत अच्छा है। उसके बाद 12-13 नवंबर का दिन आता है जो धनतेरस का है, अबूझ मुहूर्त है। अबूझ मुहूर्त यानी मुहूर्त देखने की आवश्यकता नहीं है। इस दिन भी प्रदोष और हस्त नक्षत्र का योग है, तो इस दिन तो आप वाहन, भूमि, भवन, आभूषण, वस्त्र, किसी भी चीज़ की खरीदारी कर सकते हैं। 14 नवंबर दीपावली का दिन, 17 वर्ष के बाद इस दिन सूर्योदय के साथ ही सर्वार्थ सिद्धि योग बनेगा और रात्रि में 8 बजे तक ये सर्वार्थ सिद्धि योग रहने वाला है। तो ये किसी भी तरह की खरीदारी के लिए शुभ दिन है। 15 नवंबर सुबह तक अमावस्या तिथि स्नान दान पुण्य के लिए बहुत ही शुभ मानी जाएगी। तो ये थी ग्रहों की स्थिति। अब इसके आधार पर हम जानेंगे कि कैसा ये समय आपके लिए रहेगा।
अब यहाँ जो चंद्रमा की स्थिति बन रही है, ये चंद्रमा की शुरुआत कर्क राशि से होगी और तुला राशि तक रहेगी, यानी आपका दसवां, ग्यारहवां, बारहवां और पहला, ये चार भाव आपके सक्रिय रहेंगे। सप्ताह की शुरुआत में ही चंद्रमा आपके कर्म भाव में होंगे, लेकिन आपकी जो राशि के स्वामी हैं शुक्र, उनका इस समय आपके लिए बड़ा अच्छा रहेगा, क्योंकि तुला राशि के लिए जो ग्रहीय गोचर है वो सकारात्मक रहेगा। कुछ चीज़ों में हालांकि सावधानी भी रखनी होगी। इस दौरान आप अपने कामकाज में भागदौड़ तो आपको ज़्यादा रहेगी, लेकिन आप अपने व्यापारिक जीवन में, व्यावसायिक जीवन में एक अच्छी पकड़ बना पाएंगे और उसी उस अच्छी पकड़ के बलबूते पर जीवन में आगे बढ़ पाएंगे। ये सप्ताह आपके सुख में, आपके लाभ में वृद्धि करने वाला साबित होगा। पूरे सप्ताह आपके मन में जोश होगा, उत्साह बना रहेगा हर काम को लेकर, चाहे वो आपके घर में साज सज्जा का हो, खरीदारी करने का हो, आपके ऑफिस का काम हो, हर चीज़ को लेकर आप उत्साहित रहेंगे। घर में मांगलिक कार्यक्रमों के अवसर मिलेंगे। आर्थिक स्थिति को सुदृढ़ बनाने की रूपरेखा बनेगी। समय और परिस्थिति को ध्यान में रखकर निर्णय लेना आपके लिए लाभदायक साबित होगा। मित्रों का सहयोग मिलेगा, मित्रों के साथ अच्छा उठना बैठना होगा, उनके साथ काफ़ी इंजॉय आप इस सप्ताह में करने वाले हैं और माता-पिता का व्यवहार भी सकारात्मक रहेगा। व्यापारियों को अपना कारोबार बढ़ाने के प्रस्ताव मिल सकते हैं। कुछ लोगों से जान पहचान हो सकती है जो आपको अच्छी राय देंगे, कुछ ऐसी आपको आइडियाज़ दे सकते हैं जो आपके कारोबार में काम आएंगे। बाजार में नए सहयोगी या नए भागीदारों से मुलाकात हो सकती है। कुछ लोग जो दुकानदारी करते हैं, जिनकी डेली इनकम है, उनके लिए ये समय सबसे अधिक लाभदायक रहने वाला है। आपका काम बढ़ेगा, आपके ऊपर काम का प्रेशर रहेगा, लेकिन उतना ही प्रॉफिट भी आपको मिलेगा। और जमीन जायदाद के क्रय विक्रय के हिसाब से तो ये सप्ताह बहुत लाभदायक है। अगर आप ऐसे किसी काम से जुड़े हुए हैं जहां जमीनी जायदाद का काम होता है, लेन देन का काम होता है, तो बहुत अच्छे लाभ के योग हैं। छात्रों के लिए, युवाओं के लिए रोजगार के अवसर इस दौरान मिलेंगे, यानी ये हर तरह से अनुकूल है। सेहत में भी आपको परिणाम जो हैं वो काफ़ी अच्छे नजर आएंगे। अगर पहले से आप कुछ परेशान थे तो तंदुरुस्ती महसूस करेंगे। यात्राओं का योग भी है, बस यात्राओं को करते समय आपको थोड़ा फोकस रहना होगा, तब आपको सुकून प्राप्त होगा। इस दौरान अपने कार्यक्षेत्र में किसी भी तरह की जल्दबाजी ना लें, जल्दबाजी में निर्णय ना लें। खर्चे बढ़ रहे हैं, लेकिन खर्चों को उतना करें जो आपकी जेब पर भारी ना पड़े।
वरना बाद में पछताना पड़े। इसीलिए खर्चों पर थोड़ा कंट्रोल करना होगा। धन व्यय के योग हैं, क्योंकि जो ये सप्ताह है ये देखिए खर्चे का ही सप्ताह है। एक साथ इतने सारे त्यौहार हैं, खरीदारी करने का समय है, तो खर्चे तो होंगे ही होंगे। बस खर्चा उतना होना चाहिए जो आपको आपके ऊपर भारी ना पड़े। इस दौरान प्रेम संबंध में आप अपनी बात को खुलकर अपने साथी के प्रति कह पाएंगे। मन में थोड़ी सी शुरुआत में बेचैनी हो सकती है, अकेलापन हो सकता है, लेकिन जब आप अपने मन की बात को खुलकर बोलेंगे तो लव लाइफ भी मजबूत होगी, जीवन साथी के साथ भी अच्छा समय रहेगा, प्रेम संबंध भी मजबूत होते जाएंगे। और इस सप्ताह में कोई ऐसा शुभ समाचार आपको अपने दाम्पत्य जीवन में, प्रेम जीवन में, पारिवारिक जीवन में मिलने वाला है कि पार्टी करने का मूड होगा। तो ऐसी स्थितियां भी आपके लिए निर्मित हो रही हैं। और ये देखिए जो समय है ये गुरु और शनि की गोचरीय स्थिति आपके लिए धार्मिक और कार्मिक दोनों स्थितियां बना रही है। व्यापारिक जीवन में भी अच्छे फल देगी और धार्मिक कामों में भी आपको लगाएगी। और वहीं मंगल का जो ये गोचर है आपके लिए मंगल और कल्याण देने वाला, प्रचुर मात्रा में धन लाभ देने वाला, सम्मान देने वाला रहेगा। महालक्ष्मी योग जो बन रहा है, चंद्र मंगल की जो ये युति हुई है जो आपके लिए बहुत लाभदायक रहने वाली है, क्योंकि चंद्र मंगल की युति आपके लिए धन लाभ दिलाने वाली साबित होगी। इसका लाभ सबसे अधिक तुला राशि के लोगों को मिलेगा। ऐसे में आपकी खुशियां बढ़ती हुई नजर आएंगी। अगर कोई विवाद था तो उसमें आपकी विजय के सबसे अधिक अवसर बन सकते हैं। आपकी विजय इस समय आपको मिल सकती है। तो काफ़ी अच्छा ये समय है। बस अपने समय का सदुपयोग करना सीखें। जो समय आपके पास है उसका सदुपयोग करें। किस तरह से कर सकते हैं, हर समय का फ़ायदा कैसे उठा सकते हैं। और कुछ दान पुण्य भी ज़रूर करें। जो तेरह नवंबर का दिन है, चौदह नवंबर का दिन है, इन दिनों में कुछ दान पुण्य ज़रूर करें। गरीबों को आप कुछ दान कर सकते हैं। अपने घर में दो अखंड दीप जलाएं, एक मुख्य द्वार पर और एक अपने घर के मंदिर में। जो आप ये अखंड दीप जलाएंगे ये माँ लक्ष्मी का प्रतीक है, माँ लक्ष्मी को अपनी तरफ आकर्षित करेंगे। तो इन चीज़ों का आपको पूरा लाभ उठाना है। साथ ही चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें और हमारे इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और शेयर करें। धन्यवाद।